हेलो दोस्तों मैं राकेश शौधरी आपका मैथामेटिक्स टीचर वेलकम करता हूँ डिजिटल तैरी के यूट्यूब चैनल पर हम बात कर रहे हैं नमबर सिस्टम एंद एलजेब्रा एडवांस मैठमेटिक्स के टॉपिक की और पार्ट देख रहे हैं होगी इस तरह के questions को करने के दो तरीके हैं एक तरीका तो ये कि x y और z की values जो है वो assume कर लीजिए मतलम मान लीजिए और वो इस तरह से माननी हैं हमें कि ये जो आपको दो equation दे रखी है इन दोनों समय करनों को ये x y और z की values क्या करे satisfy करे संतुस्ट करे इस काल x y z की जो values आप मन से माने वो इसमें और इसमें रखने पर equals to में जो ये 10 और equals to में जो ये 30 है वो आ जाए तो अगर आप वैसे मानेंगे फिर ये इसको satisfy करेगी फिर उन values को आप इसमें रखेंगे तो भी आपका answer आ जाएगा लेकिन आप देख सकते हैं पहले तो value मानने में time लगेगा फिर इसमें रखकर हमें देखना पड़ेगा कि ये बराबर में वो values दे रहा है या नी दे रहा मतलब इन दौनों समिकरण को संतुस्ट कर रहा है या नी कर रहा है जैसा कि आपको पता है आपको पूछा क्या गया है x cube plus y cube plus z cube माइनस 3 x y z तो एक तरह से देखें आं तो x y z किजए कि अगर a b c हो तो ये formula क्या है a cube plus b cube plus c cube minus 3 a b c तो आपको पता है कि a cube plus b cube plus c cube minus 3 a b c जो है वो formula होता है आपका किसके बराबर a plus b plus c आगे जगे नहीं है तो bracket में हम नीचे लिख लेते हैं दौनों bracket आपस में multiple में है a square plus b square plus c square minus a b b c और minus का c है बस फर कितना है कि यहाँ पर आपके a b c की जगे x y z है ठीक है तो आपको कुल मिला अगर इसकी value रिकाल नहीं है जो कि इसके बराबर होती है तो जो है बराबर उसमें मैं देख सकता हूँ कि जो x plus y plus z है वो तो आपको दे रखा है सीधा सीधा 10 कोई दिक्त वाली बात नहीं है और जो x square plus y square plus z square है वो भी आपको दे रखा है कि इतना 3030 तो value निकालनी किसकी रह गई अब x y minus y z minus z x की value निकालनी रहेगे तो देखिएगा इसको हम निकालेंगे यहां से x plus y plus z equals to कितना है 10 दौनों तरफ square कर लेते हैं तो square करेंगे तो जिस तरह से a plus b का whole square होता है उसी तरह से a plus b plus c का भी whole square होता है तो square कर लिया हमने a plus b plus c का whole square और 10 का square कितना 100 exam में यह detail में नहीं करना है यह first question है इसलिए पूरा detail में आपको समझा रहा हो ठीक है? चलिए a plus b plus c का square होता है a square plus b square plus c square plus 2ab a plus b और फिर a b plus b c plus c a इस तरह से यह formula बनता है a plus b plus c का whole square a square b square c square plus 2 times of a b plus b a b plus b c plus c a यह बनता है formula यह equals to किसके? 100 ठीक है? यह आपको again पता है question के अंदर कितना है? 30 plus यह आपको निकालना है 2 times of x y y z और z x equals to में कितना है? 100 तो आप देख सकते हैं 30 उदर जाएगा तो 100 में से 30 less होगा तो कितना हो गया? यह 70 और यह multiple वाला 2 जो है वो उदर division में लगेगा तो 70 by कितना हो गया? 2 तो यह हो गया 35 अब हमारे पास इन तीनों की value आ चुकी है x plus y plus z आपके पास 10 है x square y square plus z square आपके पास कितना है? 30 है और यह जो minus है इसको common ले लूँगा तो अंदर x y plus y z plus z x बचेगा तो x y plus y z plus z x जो बचा वो आगया कितना? 35 तो इस तरह के questions का पहला pattern था पहला question था यह तो पहले question को पूरा detail में बताया है अगले जो questions है इस तरह के इस तरह से आपको लिख लिख कर नहीं करना आपको direct क्या करना है? जो यह आपको x y z या a b c जो भी equals to पर दे रखा उसका square कीजिए और square करने के बाद जो इसके square वाली value है वो उसमें से minus कर दीजिए जैसे 100 में से 30 minus कर दिया और उसका आधा कर लीजिए तो आपको यह x y y z z x जो भी है वो मिल जाएगा ठीक है? value रखता है यहाँ पर यह है हमारे पास किता? 10 x square y square z square यह किता है? 30 minus x y y z z x plus का है जो कि हम देख सकते हैं यहाँ पर क्या है आपके पास? वो है अमारे पास यहाँ पर क्या? x y y z और z x माइनस बाहर लेंगे तो अंदर सारे के सारे plus के हो जाएंगे तो उसकी value हमारे पास कितनी है? 35 तो आपके पास values सारी आ गई यह 10 हो गया यह जो x square y square z square था यह 3030 हो गया फिर माइनस बाहर लिया तो अंदर x y plus y z plus z x बना जो कि कितना हो गया आपके पास? आपने देखा यहाँ पर 35 हुँ आपके पास अब आपको इसकी value निकाल ली है तो 30 minus 35 करेंगे तो minus का 5 और minus का 5 का 10 से multiplication करेंगे तो वो बनेगा minus का 5 तो इस पूरे का answer आप कह सकते हैं जो आपको पूछा था इसका answer आ रहा है कितना minus 5 ठीक है? तो यह इस तरह के questions को यह detail में नहीं करना है first question इसलिए explain किया है तो अगर आपको यह अंदर वाली value निकालनी हो तो आप क्या करेंगे? जो x, y, z जो भी दे रखा आपको उसके number का square करेंगे और यह जो square वाली value है उसको आप उसमें square वाली value में से जो उपर वाली value है जिसका square किया है उसमें से आप subtract करेंगे और उसका फिर कर लेंगे आप क्या आधा तो आपको answer मिल जाएगा चलिए यह था question number 139 बात करते हैं next question 140 वैसा ही कुछ question है हमारे पास x plus y plus z आपको given है x square y square z square आपको given है x cube y cube z cube minus 3 x y z पूचा है तो इसका formula आप ABC के format में देखें तो a cube b cube c cube minus 3 a b c पूचा है जो की आपको पता है क्या होता है अब direct करेंगे हम जो की हमें पता है इसकी value होती है क्या a plus b plus c मतलब x plus y plus z और x square y square z square minus x y y z और z x ठीक है अब इन में से values हमारे पास कौन कौन सी है पहले उसको ले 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 तो इन में से values x y z की हमारे पास कितनी 15 ये लीजिए यहाँ पर 15 रख दिया again bracket x square y square z square है हमारे पास 83 तो ये value हमने रख दी 83 अब हमने minus common ले लिया तो अंदर वाले minus 12 आगे तो अंदर वाले सारे के सारे पद हो गए plus के तो x y plus y z plus z x निकालना आपको जो की किस तरीके से निकालेंगे आपको direct बता देते हैं कि 15 है 15 का square कर लीजिए तो 15 का square हो गया कितना 250 इसमें से minus कर लीजिए जो ये value given है आपको 83 और उसका कर दीजिए divided by 2 ऐसा क्यूं तो ये पिछला question हमारे सामने है जिसको हमने पूरा detail में देखा है जो number था उसका square किया फिर जो ये value दे रखी है इसमें से minus की तो 70 हुआ और फिर उसका divide by 2 किया तो ये value 35 बनी थी तो बस इस बार formula नहीं लगाया और direct हमने ये ध्यान रख लिया कि इस तरीके से हम निकाल तो अगला question जो कि हम कर रहे है यहां से इसकी value ले ले लेते है तो 2, 2, 5 में से 83 less करना है तो आप देखेंगे 5 में से 3, 2 ये 12 में से 8 गया तो 4 ये 142 by 2 जो कि कितना बन रहा है आपके पास जो कि बन रहा है 71 तो ये 71 या लिख लीजिए ये आगया 71 आंसर आगया अब आपका 15 multiply 83 माइनस 71 करना है तो 83 माइनस 71 कर लीजिए कितना हो गया ये हो गया आपके 3, 1, 2 और 8, 7, 1 तो 15 और 12 का multiply कर लेते हैं तो 15 और 12 का करना है तो 15 और 10 का कितना होता है 150 और उपर के 2 है इसका अलए 30 तो finally answer आगया कितना 180 इसका answer आचुका है ये था question अमारा 140 बात करते हैं next question 141 के बारे में क्या गहरा question number 141 देखिए गया आपको क्या दे रखा इसमें ये एक extra चीज है जो कि हमारे काम की नहीं है इसलिए वाले question से लिखी गई है आपको given है इसमें क्या a plus b plus c equals to कितना 6 और आपको दे रखा है a square plus b square plus c square equals to कितना 16 और आपको दे रखा इस बार a cube plus b cube plus c cube equals to 14 और पूछा गया आपको a b c के बारे में पूछा है कोई दिक्कत नहीं है वही format है वही question है लेकिन पूछा इस बार कुछ अलग है लेकिन होगा उसी तरीके से वही formula कामाएगा हम देखते हैं कि a cube plus b cube plus c cube minus 3 a b c का जो formula होता है वो होता है a plus b plus c a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c यह formula होता है अब इस formula में से हमें a b c की value निकालनी है यह रापका a b c तो इसका हमें इसकी value निकालनी है तो बाकी सब की value हमें पता होनी चाहिए तो देखते हैं जो दे रखा है उसमें बाकी सब की value हमें पता है या नहीं a cube plus b cube plus c cube दे रखा कितना, 40, लिख लेते हैं, 40-3ABC, A+, B+, C भी दे रखा कितना है, 6 है, तो ये भी लिख लेते हैं, और A2, B2, C2, ये भी दे रखा कितना है, 16 है, तो इसकी value भी लिख लेते हैं, minus, इन तीनों में से minus बाहर ले लिया, तो अंदर क्या बचेगा, A, B+, B, C, C, A, तो अभी तक हमने 2-3 question किये हैं, इस तरह से, जब आपको A+, B+, C पता हो, और A square, plus B square, plus C square पता हो, तो हम A, B, B, C, और C, A कैसे निकाल रहे थे, तो हम निकाल रहे थे, A, B+, B, C, C, A, जो ये 6 है, इसका तो कर देते थे, हम क्या square, तो 36, उसमें से फिर ये minus कर देते थे, और बटा हम क्या कर देते, 2, क्यों, ये आपको first वाले question में with formula मैंने explain किया है, तो 36 में से 16 कम कर लिया, तो कितना हो गया, ये आपके, 36 में से 16 कम हो जाएगा, तो 20, upon 2, तो ये कितना हो गया, 10, ठीके, तो कुल मिला अगर ab plus bc plus c ये जो है, उसकी value आ गई 10, तो ये रख लेते हैं हम यहाँ पर 10, तो आपका answer भी आ चुका है, ये है 40, ये minus 3 abc, 16 minus 10 करूँ तो 6 हो गया, 6 का 6 से multiplication 36 हो गया, ये 40 है, ये minus 3 abc है, 36 को इधर लाते हैं, तो 40 minus 36 करूँगा, तो कितना हो जाएगा, 40 में से 36 less हो गया, 4 equals to 3 abc, abc पूछा था, तो ये 3 नीचे चला गया, तो answer आ गया 4 by 3, तो जो आपको पूछा था, उसका answer आ रहा है, 4 by 3, आसान question था, ठीक है, simple सा सवाल है, ये verbally हम कर सकते हैं, और इसमें value रखनी है, तो ये formula हम लिखेंगे नहीं, हम तो सीधा यहां से start करेंगे, और आगे वाली calculation भी verbally की जा सकती है, तो ये था हमारा question 141, बात करते हैं, इस part के last question 142 के बारे में, क्या कह रहा है, question number 142 देखिएगा, same question, x, y, z आपको पता है, x, y, y, z, z, x पता है आपको इस बार, और आपको x cube, y cube, z cube, minus 3x, y, z पूछा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो आप देख सकते हैं, इसका formula अगर हम देखें, x cube plus y cube plus z cube, minus of 3xyz, a, b, a cube, b cube, c, q वाला formula ही है, बस x, y, z में लिखावा है, इसको हम लिख सकते है, x plus y plus z, x square, y square, z square, minus xy, minus yz, और minus zx, exam में formula लिखने की जरूरत नहीं है, अभी तो आपको explain किया जा रहा है, इसलिए लिख रहा हूँ, अब आपको पूछा इसके बारे में है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो ये सारी values आपको पता होनी चाहिए, तो इसमें से कौन-कौन सी values पता है, ये पता हमें कितना है, आप, लिख लेता है यहाँ पर आप, क्या हमें x square, y square, z square पता है, नहीं, अभी तक तो पता हो रहा था, लेकिन इस बार ये दे दिया गया, और इसके बारे में जानकारी निकाल लिए, तो निकल जाएगी कोई बड़ी बात लिए, तो इसको अभी asities रहने देते हैं, minus common लिया, तो x, y, y, z, z, x, जो अंदर minus के थे, minus बार लेने पर अंदर plus के हो गए, और जिसकी value given है कितनी 24, तो ये हो गया 24, इसकी value निकालनी है, तो इसकी value अभी हम यहाँ से निकाल लेते हैं, उसी formula से निकलेगी, तो देखते हैं कैसे इसे ले लेते हैं, first वाले कोई, x plus y plus z equals to 8 है, तो इसका square कर लेते हैं, square करेंगे तो दौनों side में square होगा, इधर square होगा, तो ये तो a plus b plus c का whole square हो गया, जो की होता है, a square, b square, c square, plus two times of a, b, formula exam में लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको explain करने के लिए formula लिखा जा रहा ह इकोल्स to 8 का square कितना 64, ये value हमारे पास पढ़िए इस बार, sorry, ये वाली value हमें निकालनी है इस बार, ये वाली value है हमारे पास, कितनी है 24, तो 24 का 2 से multiplication कर ले, तो 24 का 2 से multiplication हमने कर लिया, तो ये मन गया 48, तो 48 उदर जाएगा, तो 64 में से 48 less हो जाएगा, तो ये value मिल जाएग 64, ये 24 आया, आया मतलब दे रखा आपको, इसका double किया, तो 24 का double हो गया, 48 उदर 64 में से less कर ले, तो 48 less हुआ, 64 में से, तो कितना रह गया ये, ये रह गया आपके पास 16, ठीक है, तो 16 आया, ये 16 यहापे रख दीजिए, आपका answer आ चुका है, जो आपको पूछा था, तो ज पूछा है, इसकी value आ गई, क्या है, ये रही value इसका, तो ये calculation हम कर लेते हैं, तो क्या होगी ये calculation, 8, 16 minus 24, 16 minus choice करूँगा, तो कितना बन गया, minus का आंट, तो बार वाले आंट से गुणा हो जाएगा, तो finally answer आ जाएगा, minus का 60, तो question जो पूछा गया था, उसका answer आ रहा है, ये पूछा गया था आपको जिसकी value आ रहे है, minus की 64, तो ये था हमारा question 142, जो कि इस part का last question था, बात करेंगे question 143 से हमारे next part में, तब तक चैनल को subscribe, और वीडियो को like and share, जरूर कीजिए और comment box में अपने comments केजिए, थैंक्यू सो मच, प्लीज, लाइक, शेर, सब्सक्राइब, डिजिटल तैयारी